Hello everyone, आज हम एक house प्लान के साथ आए हैं। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको नए वीडियो के लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं। जो ये घर है, house है, वो 25 फीट बाय 32 फीट के प्लॉट एरिया में बना हुआ है। It means 800 square feet plot area है जिसमें ये घर हमने डिज़ाइन की हुई है। सो फ्रेंड्स, ये एक 3 BHK plan है जिसमें 2 bedroom combined with bathroom and toilet, 1 study room, a kitchen and a common toilet with a bath, dining and living. So चलिए देखते हैं। सो गाइज, जैसा कि ये plot size 25 feet by 32 feet का ये है, जिसमें हमने ये घर को डिज़ाइन किया है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो जैसा कि गाइज आप देख रहे हो, ये एक्सटर्नल एलिवेशन है टॉप में। सो let's start guys. ये हमारा एक MS grill का गेट होगा जो हमारा मेन एंट्रेंस पे होगा। एंड उसके लेफ्ट साइड में आप देख रहे हो लिविंग विथ सोफा। ये लिविंग एरिया होगा जिसमें आपका जनरल अरेंजमेंट रहेगा, लाइक सीटिंग रहेगा, गेस्ट वगैरह। एंड राइट साइड में बालकनी है जहाँ पे आप प्लांटेशन कर सकते हो, सन रेज ले सकते हो। ये ओपन स्काई रहेगा, ये ओपन टू स्काई रहेगा जो कि। एंड जैसे कि आप देख रहे हो लिविंग का जो साइज़ है 7 फीट 10 इंच बाई 10 फीट 3 इंच का है। एंड ये आप देख रहे हो एंट्रेंस लॉबी है जो कि 10 फीट बाई 6 फीट का है। एंड बालकनी का साइज़ है 7 फीट 10 इंच बाई 5 फीट 4 inch, जो कि सफिशियंट है। और अगर आप बालकनी का साइज़ कम भी कर सकते हो एज your requirement. सो चलिए आगे बताते हैं। सो गाइज, यहाँ लिविंग के अपोजिट में एक कॉमन बाथरूम है जिसमें टॉयलेट अटैच्ड है। एंड इसमें आप जैसा कि देख रहे हो आप WC, wash basin and shower. And उसके राइट साइड में एक डाइनिंग है जो कि 10 फीट बाई 6 फीट 8 इंच का है। ये एक एरिया हमने डाइनिंग के लिए रिजर्व किया हुआ है जो कि सफिशिएंट है डाइनिंग के लिए। एंड चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। गाइज जैसा कि आप देख रहे हो ये एक किचन होगा 7 फीट 8 इंच बाई 6 फीट 8 इंच का, जिसमें ये वॉश बेसिन, ये किचन प्लेटफॉर्म this and ये किचन प्लेटफॉर्म, ये चूल्हा होगा आपका, ओवन होगा। And this is a passage. और यहाँ पे एक फ्रीज एंड वॉशिंग मशीन के स्पेस रिजर्व है जो कि आप यूज कर सकते हो या अरेंज कर सकते हो। Then kitchen के अपोजिट में एक study room होगा। जैसा कि आप देख रहे हो study room का साइज है 10 फीट बाई 7 फीट 6 इंच। यहाँ पे एक लैम्प भी मैंने दी हुई है, आप अपने लोकेशन एंड अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज कर सकते हो। सो गाइज आगे जाते हैं। ये है आपका मास्टर बेड जिसमें 10 फीट बाई 10 फीट 6 इंच का है, जिसमें मैंने एक जनरल बेड अरेंजमेंट दिया है, but you can arrange as per our requirement. And दूसरी साइड आपने देख रहे हो मास्टर बेड 2 है जो कि 10 फीट बाई 10 फीट 6 इंच का है। सो ये दोनों मास्टर बेड है जिसमें बाथरूम एंड टॉयलेट अटैच्ड है। सो गाइज ये है जनरल अरेंजमेंट 25 फीट बाई 32 फीट के प्लॉट में। और जो भी एक्सटर्नल वॉल होंगी वो 6 इंच के रहेंगी, इंटरनल वॉल 4 इंच के होंगे, जिससे कि जो स्पेस है उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज कर सके। जैसा कि आप प्लान में देख रहे हो, ये 800 स्क्वायर फीट के प्लान में हमने डिज़ाइन की हुई है। एंड आप इसको अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर सकते हो या कुछ अरेंजमेंट्स को भी चेंज कर सकते हो, but you can use it for your construction. So guys कैसा रहा वीडियो ये ज़रूर बताएं। एंड ये आपके विंडोज़ के लोकेशंस है, विंडो के लोकेशंस आप दूसरे चेंज भी कर सकते हो या सेम भी रख सकते हो। So this is an overview of 3 BHK plan और it means 25 by 32 feet, 800 square feet area of plot. So it's a best design in 800 square feet plot size. You can arrange as per your requirement. So guys, subscribe करना ना भूले with like and comment. Thanks a lot. Visit again.